अस्सलाम वालेकुम and we are talking about press release. अब बड़ी सी बोरिंग सी चीज़ है प्रेस रिलीज़। अब बंदा कहे यार क्या बात करें, क्यों बात करें, इसमें कौन नौकरी देने लगा है। मगर सबसे ज़्यादा जो राइटिंग की जॉब्स निकलती हैं फ्रीलांस के लिए, और अगर आप एक कम्युनिकेशंस के बंदे हैं और कम्युनिकेशन में काम कर रहे हैं या मीडिया के लिए काम कर रहे हैं, तो प्रेस रिलीज़ जो है ना वो आपकी रोज़ी रोटी बन जाती है, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जो हर कंपनी लिखती है और लिख लिखवाती है, और जो मीडिया है वो इस चीज़ इस प्रेस रिलीज़ का इंतज़ार करता है कि ये हमें मिलेगी तो हमें पता चलेगा कि ख़बर निकालनी क्या है। तो इसीलिए प्रेस रिलीज़ का जो ये सेक्शन है या जो हम आज बात करने लगे हैं बहुत अहम है, और जो लोग जर्नलिज़म में या मेन स्ट्रीम मीडिया के लिए लिखना चाहते हैं उनके लिए ये वाला सेशन तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो चाहे आप फ्रीलांस के तौर पे काम करें, चाहे आप अपनी एक कंपनी खोलें, या आप किसी के लिए और के लिए कम्युनिकेशन साइड पे या मीडिया साइड पे काम करने जाएं, तो प्रेस रिलीज़ जो है वो इंतहाई से ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। अब हम देखते हैं कि प्रेस रिलीज़ है क्या। प्रेस रिलीज़ जो है वो एक an official statement issued to newspapers giving information on a precise matter, यानी कि जो एक कंपनी या एक इंसान या कोई भी एक इदारा जो है वो ऑफिशियली यानी कि फॉर्मली मीडिया को, चाहे वो अखबारात हो या अखबारात लिखा हुआ है, मगर वो टीवी के लिए भी होती है, अब तो digital में भी इस्तेमाल होता है, वो अपनी जब ख़बर मीडिया को देती है अपने अल्फाज में, अपनी इंफॉर्मेशन देती है अपने नज़रिए के साथ, उसको आप प्रेस रिलीज़ कहते हैं। यानी कि बजाय इसके कि मीडिया बताए कि जी इन्होंने ये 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 किया था, हम मीडिया को बताते हैं कि हमने ये ये किया था, अब आप इसके बारे में लिखिए, ख़बर चलाइए। अगर आपको ये इंटरेस्ट करता है, आपके जो एजेंडाज हैं या जो आपके प्रायोरिटीज़ हैं उसके ऊपर ये पूरा उतरता है, तो आप इसके बारे में ज़रूर लिखिए। अब इसके सेक्शंस क्या क्या हैं। अब सबसे जो इम्पोर्टेंट या सबसे ज़रूरी चीज़ जो एक प्रेस रिलीज़ में होती है, जो सबसे पहले एक बंदा पढ़ता है, वो हेडलाइन है। अक्सर औकात ऐसा होता है कि हेडलाइन जो है वो अखबार या टीवी ख़ुद निकालती है, मगर कभी कभार आपने जो उनको हेडलाइन दी हुई होती है वो वो भी इस्तेमाल करते हैं। मगर जब आप लिखते हैं प्रेस रिलीज़, आपका काम ये होता है कि आपने हेडलाइन ऐसे बनानी है कि जो न्यूज़ का इदारा है, जो भी न्यूज़ हाउस है या मीडियम है, वो पढ़ के रुके और कहें हाँ ये ख़बर मज़े की है। ओपनिंग स्टेट सेंटेंस, यानी कि पहला जो आपका सेंटेंस है वो बस एकदम से अटेंशन ग्रैबिंग होना चाहिए और जो भी आपकी ख़बर है उसको ससिंक्टली बता दे।
बॉडी यानी कि पूरा जो कहानी है वो है क्या, जो इन्फॉर्मेशन है वो क्या कह रही है, आप कहना क्या चाह रहे हैं और क्यों ज़रूरी है, क्यों ये ख़बर है। और सबसे आखिर में आप कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन देते हैं। What is the contact information for the person. अगर एक मीडिया हाउस जो है वो आपसे और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेना चाहता है तो वो आपको कैसे कांटेक्ट करेगा। तो हम अगर थोड़ा सा इन डेप्थ जाएं और हम कहें कि भाई अब हमारी प्रेस रिलीज़ है, मीडिया के पास, मेन स्ट्रीम मीडिया ख़ास तौर पे रोज़ जो एक भरमार आ रही होती है कि जी हमारी ख़बर ज़्यादा ज़रूरी है, हमारी ख़बर लगाएं, हमारी ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप कैसे इस पूरी के पूरे उस जो हंगामा है उसमें अपनी अपनी ख़बर को कैसे इम्पोर्टेंट बनाते हैं, उठाते हैं। तो जैसे कि मैंने पहले कहा, हेडलाइन यानी कि जेन्युइन हेडलाइन, ख़बर वाली एक हेडलाइन होनी चाहिए। अगर आप लिखते हैं ना आज बारिश हुई, वो कहेंगे हाँ ठीक है हो गई तो, मगर आप कहते हैं आज की बारिश से दस घर गिर गए, तो वो ख़बर जो है वो न्यूज़ को ज़्यादा इम्पोर्टेंट लगती है, ज़्यादा मज़े की लगती है। उनको लगता है कि हाँ वाकई अगर मैं न्यूज़ चलाऊँगा तो there is something of value to me, जिसको हम न्यूज़ वैल्यू कहते हैं, यानी कि उसमें एक वैल्यू है, एक ख़बर है। मगर बारिश हो गई उसमें कोई ख़बर नहीं है, दस घर गिर गए उसमें ख़बर है। अगर उस घर दस घर गिरने की वजह से अगर कोई किसी को कोई नुकसान हुआ, अगर हम वो बताएं, या अगर किसी का किसी ने फ़ायदा किया है कि किसी ने उसकी जान बचा ली, कुछ किया, वो एक मज़े की ख़बर आती है और वो आपके हेडलाइन में आनी चाहिए। फिर हम जाते हैं जी बॉडी कॉपी के पास। तो जो पहला आपका सेंटेंस होता है उसमें आप शहर लिखते हैं, अपना डेट लिखते हैं, ताकि लोगों को ये पता हो कि किस तारीख को ये इवेंट हुआ और किस शहर में हुआ। और जो अगर इंटरनेशनल रिलीज़ है तो फिर आपको अपना मुल्क भी लिखना पड़ता है, ताकि लोग जो है वो उसका एक कॉन्टेक्स्ट बन जाएगा, जी ये ख़बर जो है Pakistan या इस्लामाबाद या लाहौर के बारे में है और ये फ़लाँ फ़लाँ दिन हुई थी। उसके बाद आपका जो पहला लफ्ज़, जो सेंटेंस होता है, जो जुमला होता है, वो ऐसा होना चाहिए कि लोगों को पता चल जाए कि आप क्या कहना चाह रहे हैं, और बहुत एक ससिंक्ट तरीके से, यानी कि बिल्कुल कंसाइज, फ़ौरन पता चल जाए, छोटे से ज़्यादा पढ़ना ना पड़े और आपको पता चल जाए कि वो रीडर क्या कहना चाह रहा है, हम क्या बताना चाह रहे हैं। इसके बाद हम बताते हैं कि जी बॉडी कॉन्टेंट, यानी पूरी कहानी। जैसे कि हमने कहा जी बारिश हुई, दस घर गिर गए, सौ लोग जो हैं वो ज़ख्मी हुए, उनमें से एक इंसान ने पंद्रह लोगों को अकेले बचा लिया। ये आपकी पूरी खबर है। अब आपने बताया कि जी बारिशें इस शहर में हुई, इतनी ज़्यादा हो रही थीं, घर इधर थे, कौन कौन से वो लोग थे, लोग करते क्या थे, वो सारी चीज़ें जो हैं वो बॉडी टेक्स्ट में आ जाती हैं।
साथ में आप ये कहते हैं कि जी जो पहला आपका पैराग्राफ होता है ना, वो ये सारी खबर जो है वो बता दे और जल्दी से बता दे, क्योंकि न्यूज़ वालों के पास ज़्यादा वक्त नहीं होता कि वो आपकी बड़ी लंबी लंबी खबर पढ़े। अब आप चाहते ही हैं कि ख़बर जो है वो ना सिर्फ ये कि वो बताएं कि हुआ क्या, बल्कि एक साउंड बाइट या कोटेशन भी आपकी तरफ से आनी चाहिए, वरना मीडिया अपनी कोटेशन डाल देता है और वो कभी बड़ी अजीब अजीब किस्म की डलती हैं। तो आप उनके लिए मेहनत थोड़ी सी कर लेते हैं उनके बिहाफ पे और आप उनको एक साउंड बाइट दे देते हैं कि जी जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन के हेड थे या जो मैं थी या कोई और जिनकी तरफ से आप प्रेस रिलीज़ लिख रहे हैं, उन्होंने ये कहा। तो वो आप एक sound bite within inverted commas पहले पैराग्राफ से पहले या बिल्कुल बाद में या उसके बीच में ही दे देते हैं, ताकि ये जो सारी इन्फॉर्मेशन है शुरू में ही मीडिया को पता चल जाए, हाँ जी मैंने ये खबर चलानी है, मैं इस खबर में इंटरेस्टेड हूँ। अब वो कहता है कि यार मैं तो इंटरेस्टेड हूँ मगर मुझे थोड़ा सा और पता करना है इसके बारे में, और मुझे जब तक ज़्यादा रिसर्च नहीं होगी तो मैं कैसे करूँगा। तो आप वो रिसर्च जो है उसके लिए थोड़ी सी कर देते हैं और उसको आप फिर अगले पैराग्राफ में बताते हैं कि सर्विसेज क्या थी, हुआ क्या था, कितने लोग थे, तरीका क्या था, हो क्या रहा था, वो सारी जो इलेबोरेटेड और पिछले कई मतलब वो जो एक बैकग्राउंड कॉन्टेक्स्ट होता है या जो पिछला एक आ, आ, होता है कि जी बड़े अरसे से बारिशें चल रही थी, इस इलाके में हमें पता था कि नुकसान होगा मगर आ, कुछ हम कर नहीं पाए, तो वो उसकी वजह से ये नुकसान हो गया। अब एक एग्ज़ाम्पल जो है मैं आपको यहाँ पर एक प्रेस रिलीज़ जो है मैं दिखाती हूँ। तो if you look at it, ये जो प्रेस रिलीज़ है ये दी गई है यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल के ऑफिस से। वो कहते हैं कि जी deeply concerned by risks of humanitarian catastrophe in Idlib province Syria, Secretary General urges all parties to exercise restraint, protect civilians. अब आपको उससे ही हेडलाइन से ही पता चल जाता है कि जी हो क्या रहा है, क्यों ज़रूरी है इतनी। उसके बाद जी वो आप कहते हैं कि following statement was issued by the spokesperson, तो आपने ये भी बता दिया। The Secretary General is deeply concerned about the growing risk of humanitarian catastrophe in the event of full-scale military operations in Idlib province. यानी कि बेसिकली चीज़ ये हुई है कि यूएन कह रहा है कि प्लीज़ जो सिविलियंस हैं इस वॉर जोन में उनका ख्याल रखिए और जो ये एक ह्यूमैनिटेरियन रिस्क बढ़ रहा है उसको आप उस पर गौर कीजिए और जो बड़ी पार्टीज़ हैं, जो बड़े ममालिक हैं, उनको इसके बारे में कुछ करना चाहिए। अब इस पहले पैराग्राफ से ही हमें पता चल गया कि जी हो क्या रहा है अब और और हमें जो है वो करना क्या है। तो this is what is important. अब ये प्रेस रिलीज चली गई और जो ख़बर लगेगी हो सकता है वो यही हेडलाइन यूज़ कर लें या हो सकता है कि ये हेडलाइन यूज़ ना करें और वो कोई और हेडलाइन यूज़ करें, मगर हमने जो प्रेस को एक पूरी इंफॉर्मेशन देनी थी वो हमने दे दी। अब अगर हम अपनी प्रेस रिलीज़ ख़ुद बनाएं और एक लिखें, प्रेस रिलीज़ का हम लिखने जा रहे हैं, हम कहते हैं कि जी हम मानसून रेन पे लिखने जा रहे हैं, जो।
बारिशें हो रही हैं बहुत ज़्यादा, उसके बारे में। अब हमने टॉपिक चूज़ कर लिया। अब इसका हेडलाइन जो है ना बड़े मज़े की अब हमने देनी है, तो अब हम क्या करें, तो हम कह सकते हैं thousands singing in the rain. अब हेडलाइन मज़े की भी है, लिख भी दी हमने, एकदम से कैप्चर किया कि जी ये क्यों गा रहे थे, बारिशों में क्यों गा रहे हैं। तो आ, अब हमें पता चल जाता है कि जी बहुत हज़ारों लोग जो हैं वो बारिश में गा रहे थे। अब कैप्चर कर लिए ना। अब हमने कहा कि जी अब हम आगे क्या लिखने लगे हैं, सबसे पहले हम लिखेंगे लाहौर और फिर हम लिखेंगे सितंबर थर्ड 2018। और अब हम डिस्क्राइब करेंगे कि हुआ क्या था। पहले ही सेंटेंस में हम बता देंगे कि ख़बर क्या है। Thousands come out of their homes to enjoy the monsoon rains in Lahore. Um, their joy could seen and heard as they sang folk songs to celebrate the much awaited rains. तो अब हमने ख़बर बता दी, हुआ क्या, छोटी सी खबर थी मगर हज़ार लोग बाहर निकले क्योंकि बारिश बहुत अच्छी हो रही थी और निकल के उन्होंने गाने गाए। सो ये हमने पहले सेंटेंस में लोगों को बता दिया कि अब हुआ क्या है, ख़बर क्या थी और आ, हो क्या रहा था। अब अब जब हम आगे लिखेंगे तो उसके बारे में हम लिख सकते हैं कितने लोग थे, कहाँ पर ये हो रहा था, जल्लो पार्क में था या केनाल के किनारे था, और वहाँ पर अगर हमारे पास कोई तस्वीर है तो वो भी हम साथ में दे सकते हैं। तो इस तरह जब हम आ, सारी डिटेल करेंगे तो आ, हो सकता है ब्रेकिंग न्यूज़ बन जाए, मगर न्यूज़ बुलेटिन में तो ज़रूर आएगी। Thank you so much.